तो आप यहाँ पे फाइनली देख सकते हैं कि मुझे नीरा एप्लीकेशन के माध्यम से इक्यानवे हज़ार पाँच सौ का लोन मिल चुका है और मेरे सामने यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज भी मिल गया है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे लाइव अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करके भी दिखाने वाला हूँ कैसे मैं इस अमाउंट इक्यानवे हज़ार पाँच सौ को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर पाता हूँ। तो दोस्तों अगर आप भी किसी इमरजेंसी में है और आपको पर्सनल लोन की बहुत ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट है, तो दोस्तों आप यहाँ पे NIRA instant personal loan application के माध्यम से आप यहाँ पे एक पर्सनल लोन ले सकते हैं और आपको यहाँ पे बहुत ही आसानी से बहुत ही कम स्टेप के अंदर आपको यहाँ पे लोन प्रोवाइड कर दिया जाता है। दोस्तों आपको यहाँ पे केवल आधार कार्ड और पैन कार्ड पे आपकी लोन जो है यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हमने आपको NIRA instant personal loan application से लोन अप्लाई करने का full process step by step करके दिखाया है कि कैसे आप यहाँ पे नीरा एप्लीकेशन से एक पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको यहाँ पे कैसे लोन मिल जाता है। यहाँ पे अगर आप लोन लेते हैं तो एप्लीकेशन आपसे कितने परसेंट के रेट पे यानी आपको कितने ब्याज दर पे आपको लोन प्रोवाइड करती है, इस वीडियो के अंदर हमने बहुत ही अच्छे से आपको डिस्क्राइब करके बताया हुआ है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों नीरा एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे इंस्टॉल के बटन पे क्लिक करके अपने एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पे एक ओपन का बटन मिल जाता है। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे ओपन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ओपन वाले बटन पे क्लिक करते ही आपके सामने सिलेक्ट लैंग्वेज के एक पेज खुल के मिल जाता है, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पे इंग्लिश का ऑप्शन मिल जाता है, सेकंड में आपको यहाँ पे हिंदी का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों आपको अगर यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करना होगा तो इंग्लिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको अगर यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करना होगा तो हिंदी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ से इंग्लिश वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद फिर आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिल जाता है, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पे लोन अमाउंट का एक सेक्शन मिल जाता है और सेकंड में आपको टेंसर यानी आपको कितने महीने में लोन अवधि जो है चुकानी है उसकी एक आपको यहाँ पे समय सीमा मिल जाती है। तो दोस्तों अगर आपको पचास हज़ार की लोन लेनी है तो आप यहाँ पे पचास हज़ार सेलेक्ट करेंगे और आपको यहाँ पे नौ मंथ के यानी नौ महीनों का किस्त बांधना होगा तो नौ महीना सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपके नीचे में यहाँ पे E M I per month का आपको मिल जाता है। मतलब कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे पचास हज़ार का लोन लेते हैं नौ महीना के लिए तो आपको यहाँ पे छः हज़ार सत्तर रुपया पर मंथ आपको यहाँ पे देना पड़ता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे बता दूं कि आपको यहाँ पे कितने ब्याज देने पड़ते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम अपने फ़ोन के कैलकुलेटर वाले एप्लीकेशन में चले जाते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी जो है किस्त छः हज़ार सत्तर रुपया का आपसे यहाँ पे एप्लीकेशन ले रही है और आपको यहाँ पे नौ मंथ में देने हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे टोटल देख सकते हैं आपको यहाँ पे चौवन हज़ार छः सौ तीस रुपया जो है आपको यहाँ पे अपने पचास हज़ार के किस्त में आपको देने पड़ते हैं। अगर हम यहाँ पे पचास हज़ार माइनस करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा में चार हज़ार छः सौ तीस रुपये अपने एप्लीकेशन को देने पड़ते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें तो दोस्तों नौ महीना के अंदर आपको चार हज़ार छः सौ तीस रुपये कोई ज़्यादा नहीं होती है। ऐसे बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है जो आपसे यहाँ पे पचास हज़ार के लोन पे नौ महीना के अंदर आपसे यहाँ पे दस हज़ार के ब्याज ले लेते हैं। तो दोस्तों अगर उनकी एप्लीकेशन के कंपैरिजन में इस एप्लीकेशन की बात करें तो दोस्तों वे एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा ही बेटर ये आपको एप्लीकेशन मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे में एक प्रोसीड का बटन मिल जाता है, तो प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे नीचे में अप्लाई नाउ का बटन मिल जाता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे नीरा एप्लीकेशन के द्वारा बहुत ही एप्लीकेशन है जो जुड़ के यहाँ पे आपको लोन प्रोवाइड करते हैं। अगेन आपको नीचे में अप्लाई नाउ का बटन मिल जाता है, आप अप्लाई नाउ वाले बटन पे क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने परमिशन रिक्वायर्ड का एक पेज खुल के मिल जाता है। आपसे यहाँ पे कुछ परमिशन मांगी जाती है, तो आपको यहाँ पे परमिशन को एक्सेप्ट कर लेना है और आपको यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन वाले बॉक्स पे क्लिक करके नीचे में ओके I understand वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करते हैं फिर आपसे परमिशन मांगी जाती है, आप ये सब परमिशन दे देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने टेन डिजिट का मोबाइल नंबर फिलअप करना होता है। नीचे में गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपकी जो ओटीपी है आपके मोबाइल पे जाती है, आप यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल का पेज खुल के मिल जाता है। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे फुल नेम फिलअप करना होता है। एक बात की ध्यान रखिएगा दोस्तों, आपके जैसे आधार कार्ड पे आपका नेम होता है सेम टू सेम आप उस नेम को आपको यहाँ पे मेंशन करना है। नेक्स्ट में आपको डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों आप अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मेंशन करेंगे। अगेन में आपको यहाँ पे ईमेल आईडी का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पे फिलअप करेंगे। फिर से नेक्स्ट में आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिलअप करेंगे। नेक्स्ट में आपसे यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस पूछी जाती है। तो दोस्तों आपके पास जितने भी साल का वर्क एक्सपीरियंस होगा उसको आपको यहाँ पे इंटर करेंगे। अगेन में यहाँ पे आपसे करंट एड्रेस यानी रेसिडेंटल पिन कोड पूछा जाता है। दोस्तों आप जहाँ पे रहते हैं उसका पिन कोड आपको यहाँ पे फिलअप करना है। नेक्स्ट में यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन या स्टोर नेम का ऑप्शंस मिल जाता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे अपना फिलअप करेंगे और नीचे में प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ई एम आई सी का डिटेल खुल के मिल जाता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको जेंडर सेलेक्ट करना होता है। अगर आप यहाँ पे मेल होंगे तो मेल को सिलेक्ट करेंगे, फीमेल होंगे तो फीमेल को सिलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट में आपसे यहाँ पे मैटेरियल स्टेटस पूछा जाता है। दोस्तों अगर आप यहाँ पे सिंगल होंगे तो सिंगल सेलेक्ट करेंगे, अगर आप शादीशुदा होंगे तो मैरिड सेलेक्ट करेंगे। अगेन में आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है। अगर आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक होगा तो यस पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं होगा तो नो पे क्लिक करेंगे। अगर आपको याद नहीं होगा कि आपके आधार कार्ड से कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है तो डोंट रिमेंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट में आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपके नाम पे और भी कहीं से अभी में लोन चल रहा है। अगर आप कहीं से लोन लिए होंगे तो यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज नो पे क्लिक करेंगे। नीचे में प्रोसीड का बटन मिल जाता है, उसके बाद आप यहाँ पे प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अगेन में आपसे यहाँ पे purpose ऑफ लोन पूछी जाती है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे purpose of loan select करना होता है। सिलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पे purpose of लोन पे क्लिक करते हैं तो सबसे पहले आपके सामने एक ऑप्शंस मिल जाता है मैनेज वेडिंग मतलब कि आप यहाँ पे शादी के लिए लोन लेना चाहते हैं। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे होम रिनोवेशन का ऑप्शन मिल जाता है। अगेन आपके यहाँ पे मेडिकल यूज का ऑप्शन मिल जाता है। ऐसे करके आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें कि चिल्ड्रन स्कूल फी का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि बच्चों का फीस भरने के लिए, या फिर से आपके यहाँ पे एजुकेशन पर्पस कोर्स के लिए यानी एजुकेशन लोन का ऑप्शन मिल जाता है। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे गिफ्ट का ऑप्शन मिल जाता है। फिर से आपके यहाँ पे न्यू इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट खरीदने का ऑप्शन मिल जाता है। ऐसे करके आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको कोई एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे अगर आपकी मनपसंद की ऑप्शंस नहीं मिलती है तो नीचे में एक अदर का बटन मिल जाता है, अदर वाले बटन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे डॉन का बटन मिल जाता है, तो डॉन वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। डॉन पे क्लिक करते ही आपके सामने एक एनालिसिस का पेज खुल के मिलेगा और उसके बाद आपकी जो है यहाँ पे एलिजिबिलिटी आपके सामने दिखा दी जाती है, जिसमें कि आप देख सकते हैं दोस्तों मुझे यहाँ पे एक लाख का एलिजिबिलिटी मिल गई है। नीचे में मुझे लोन अमाउंट एक लाख का भी दिखाई दे रहा है और यहाँ पे टेंसर बारह मंथ का दिखाई दे रहा है। मतलब कि दोस्तों मैं यहाँ पे बारह महीने के अंदर अपने लोन अमाउंट को फिलअप कर सकता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ से अपने लोन अमाउंट को कम भी कर सकते हैं, बेस भी कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए यहाँ पे अगर हम एक लाख का लोन लेते हैं और बारह महीनों के अंदर हमें लोन पेमेंट करना होता है, तो दोस्तों यहाँ पे हमसे दस हज़ार छियालीस रुपये के E M I cost per month ली जाती है। तो नीचे में आपको यहाँ पे फिनिश लोन एप्लीकेशन का पेज मिल जाता है, आप इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने इनकम वेरिफिकेशन का पेज खुल के मिल जाता है। तो दोस्तों आपके यहाँ पे पाँच स्टेप में अपना इनकम वेरिफिकेशन करना पड़ता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे कंपनी को ईमेल करना होता है। सेकेंड में आप यहाँ पे सेल्फी प्लान, यहाँ पे आपको अपना सेल्फी अपलोड करना होता है। उसके बाद से आपकी यहाँ पे सिविल चेक की जाती है एक्सपेरियन के द्वारा। फिर आपसे यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट ली जाती है और आपसे यहाँ पे लास्ट में एड्रेस प्रूफ ली जाती है। अगर आपकी सब कुछ सही जाती है तो आपको यहाँ पे लोन प्रोवाइड कर दिया जाता है। दोस्तों नीचे में एक यहाँ पे वेरीफाई इंप्लॉयमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते हैं सबसे पहले आपके सामने कंपनी इन्फो का पेज खुल के मिल जाता है। आपको जो है आप यहाँ पे अपने कंपनी डिटेल डालना होता है। जैसे कि हम यहाँ पे अपने कंपनी डिटेल में सीएससी डाल देते हैं, योर डेजिग्नेशन में हम अपने गांव का नाम डाल देते हैं और आपको यहाँ पे सिलेक्ट नेचर ऑफ जॉब, मतलब दोस्तों आपको यहाँ पे अपना नेचर ऑफ जॉब सिलेक्ट करना होता है। नीचे में आपके यहाँ पे वेरीफाई ईमेल कंपनी करना होता है और सेकंड में आपको यहाँ पे अपलोड आईडी करना होता है। उसके बाद नीचे में प्रोसीड का बटन मिल जाता है, आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे अपने तीन डॉक्यूमेंट देने होते हैं, जिसमें कि सबसे पहला आधार कार्ड का होता है, सेकंड में आपको यहाँ पे पैन कार्ड का होता है और थर्ड में आपको यहाँ पे लास्ट तीन महीने का स्टेटमेंट देना होता है। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपना आधार कार्ड अपलोड करेंगे, नेक्स्ट में पैन कार्ड अपलोड करेंगे और आप यहाँ पे अपने तीन महीने का मंथ स्टेटमेंट यानी कि बैंक स्टेटमेंट आपको अपलोड करना है। उसके बाद नीचे में अप्लाई now वाला बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट में पेन एंड सेल्फी का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पे अपना सेल्फी अपलोड करेंगे, पैन कार्ड अपलोड करेंगे, करेंट एड्रेस अपलोड करेंगे और नीचे में प्रोसीड का बटन मिल जाता है, प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे।
उसके बाद आपकी सिबिल यहाँ पे चेक की जाती है और साथ ही साथ आपके ऊपर चेक किया जाता है कि पहले से आपने कहीं पे लोन लिया हुआ है या नहीं लिया हुआ है। अगर लिया हुआ है तो कब तक आपका ओवर ड्यू चला है, कितने किस्तों को आप यहाँ पे तोड़ चुके हैं। अगेन में आपके यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको अपना अकाउंट नंबर फिलअप करना होता है, सेकंड में आपसी कोड फिलअप करना होता है और उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपके पास इंटरनेट बैंकिंग का लॉगिन और पासवर्ड है या नहीं होगा तो यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज नो पर क्लिक करेंगे और नीचे में प्रोसीड का बटन है, प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके यहाँ पे बैंक अपलोड का बैंक स्टेटमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना होता है, यूजर आईडी सेलेक्ट करना होता है, पासवर्ड सेलेक्ट करना होता है और नीचे में नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना होता है। आपकी बैंक डिटेल डालने के बाद आपकी जो है यहाँ पे बैंक डिटेल वेरीफाइड हो जाती है और आपका ई मैंडेट का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपका ई मैंडेट कराना इसलिए आवश्यक है, जरूरी है। दोस्तों आपसे यहाँ पे ऑटोमेटिक आपके बैंक द्वारा आपके पैसे जो है कट कर ली जाती है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं हमारे सामने इक्यानवे हज़ार पाँच सौ का लोन हमें मिल चुका है और यहाँ पे कंग्रेचुलेसन का मैसेज भी आया है। तो दोस्तों नीचे में हमें बताया जा रहा है कि आपका जो है ई मैंडेट का प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। जिस भी अकाउंट से आपने ई मैंडेट कराया हुआ है उस अकाउंट के अंदर बहुत ही जल्दी आपके पैसे ट्रांसफ़र कर दी जाती है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रविवार के दिन में पैसे ट्रांसफ़र नहीं करी जाती है। दोस्तों पैसे ट्रांसफ़र कर दिए आपको यहाँ पे सोमवार से लेकर शुक्रवार तक का समय दिया गया है, उसके अंदर में आप यहाँ पे पैसे जो है ट्रांसफ़र करवा लें। तो दोस्तों आप यहाँ पे इस प्रोसेस को फॉलो करके नीरा एप्लीकेशन से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके।